बिस्मिल्लारमान रहीम वालकम टू दो वीडियो सेशन केंट पॉब्लिशर्स तोड़े वीडियो स्टार नीव चैप्टर बट विफोर स्टार्टिंग नीव चैप्टर आपके पास प्यारे बच्चो साइंस टू की बुक होनी जरूरी है और समर पेक चुंके समर वेकेशन हैं और आप लोगों ने जो साइंस में एक्टिविटीज करनी है जो कॉंसेप्ट सीकने हैं उनके साथ जो रिलेटिट क्वेशन है आपके समर पेक में वो आप लोगों ने साल्फ करने हैं हाँ और कंप्लीट अंडरस्टेंडिंग के लिए ज्यादा बहतर होगा अगर आप के पास वर्क बुक भी हैं क्योंके दीज आर क्लोजली कनेक्टेड जितनी कॉंसेप्ट आपके किताब में हैं बुक में हैं वर्क बुक में उनके सारी वर्क शीट्स और एक्टिविटीज महुजूद हैं अगर हमें जरूरत पड़ी तो आप अपने पैरेंस की मदद से आप डाउनलोड कर सकते हैं सो प्यारे बच्चो आओ किताब की तरफ माई डियर स्टुडेंट्स अस्सलाम अलेकुम आप लोगों ने लिविंग तिंग्स के बारे में पड़ा अभी हम जाएंगे नान लिविंग तिंग्स की तरफ और जो करिक्टिस्टिक्स आप लोगों है यहनी लिविंग तिंग्स में जो करिक्टिस्टिक्स ती वो नान लिविंग तिंग्स में नहीं होती फॉर एक्जेंपल हम यह कह सकते हैं कि नान लिविंग तिंग्स के नर्ट मूफ नान लिविंग तिंग्स के नर्ट ग्रो नान लिविंग तिंग्स के नर्ट ब्रीट तो प्यारे बच्छो, non living things क्या है? देखे not, move, grow, eat, breathe, reproduce आप लोगोंने वो सारी property's देख ली जो living में थी, वो living में नहीं है आओ बच्छो, non living things के दो बड़े टाइपस है पहले वो non living things है जो naturally पाए जाते हैं for example, आपको पहाड भी नजर आएंगे आपको पानी भी नज़र आएगा और आपको और काफी सारी चीज़ें ऐसी यानि रोड पे आपको पत्थर भी नज़र आएंगे ये सारी की सारी क्या है प्यारे बच्छों ये नेच्रल तिंग्स है ये अल्ला मेड है इसको अल्ला माइटी हैज मेड आल दीज नेच्रल तिंग्स फर आस इसमें देखें सन है वाटर है सॉइल है रॉक है आईल है वुडन लॉग्स है ये सारी की सारी किसने बनाई है ये अल्ला ने बनाई है प्यारे बच्छों और इन चीजों से इनसान मुख्तलिफ चीजे और बना लेता है जिस तरह ये लकड़ी ये ट्री थार चप्ट्री जब ये ग्रो कर रहा था तो ये लिविंग था जब इसको काटा गया तो ये क्या हो गया प्यारे बच्छों ये नॉन लिविंग हो गया और ये तो है अब नेच्छरल लेकिन इनसान ने क्या कर दिया इससे टेबल और चेर बना दिये तो ये जो वुड़न लॉइट था ये था नॉन लिविंग लेकिन नेच्छरल ली आकरी था लेकिन इससे इनसान ने चेर और टेबल बना दिये इसको हम क्या बोलते हैं मेन मेड तिंग्स तो प्यारे बच्छो नान लिविंग तिंग्स आर अफ टू काइंड नमबर वन नेच्छरल नमबर टू मेन मेड तिंग्स आइम शौर के आप लोग इसको समझ गए और इसको साल्व कर सकेंगे प्यारे बच्छो और एक प्यारी सी एक्टिविटी की तरफ और एक्टिविटी में हमने क्या देखना है हमने जो करेक्टरिस्टिक्स पढ़ ली लिविंग की और नान लिविंग की वो करेक्टरिस्टिक्स हम यहां पे चेक करेंगे कि आया आपको याद है या नहीं है तो प्यारे बच्छो आप लोग इस कालम में देखें इसमें कुछ आपजेक्ट्स की करेक्टिस्टिक्स लिखी हुई है और सामने कुछ नेम्स है एनिमल्स है बर्ड्स है इंसेक्ट्स है बुक है प्लांट है तो सबसे पहले characteristics को हम देखते हैं does it move, क्या animal move करते हैं, yes क्या birds move करते हैं, yes क्या insect move करते हैं, of course क्या book खुद move कर सकता है, no क्या plant move करते हैं, yes अपनी जगा move करते हैं और क्या animal, उसके बाद क्या है प्यारे बच्चो does it eat क्या ये का सकता है मैं नहीं बताऊंगा क्या वर्ड का सकता है मैं नहीं बताऊंगा तुम खुद लिकोगे क्या इंसे का सकता है क्या किताब कुछ का सकता है तुम लोगों ने खुद यहां पे क्रास या टिक लगाना है क्या प्लांट क्या प्लांट कुछ का सकता है यास ये का सकता है तो प्यारे बच्छो जो नेक्स करेक्टिस्टिक्स है ब्रीथ तो मुझे बताओ क्या एनिमल ब्रीथ कर सकते हैं क्या बर्ड ब्रीथ कर सकते हैं क्या इंसिक ब्रीथ करते हैं क्या किताब सांस लेती है क्या प्लांट सांस लेते हैं और इसके बाद क्या हैस इट यंग वन्स एनिमल्स के बच्चे होते हैं बड्स के बच्चे होते हैं इंसेक्ट्स के बच्चे होते हैं नहीं होते हैं और बुक के बच्चे होते हैं क्यों नहीं होते हैं हाँ प्लांट्स के बच्चे होतें नहीं होतें आप जहां मैंने डाट लगाया वहाँ पे आपने या क्रॉस लगाना है या टिक लगाना है आपकी मर्जी और ये जो नीचे तीन अक्टिविटीज है मेरे प्यारे बच्चों ये मैंने आपके लिए चोड़ दिये और इसको 345 अगें फाइव है और इसके टोटल मार्स है टैन अब कितने मार्स लोगे मेरे फ्यारे बच्छे कितने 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 यास टेन आउट आफ टेन मार्क्स लेंगे और मैं आपको दूँगा कितने जीरो एक्स नियो यह मैंने लिख दिया excellent so well done my children I'm proud of you well done see you in the next class